नमस्कार दोस्तों, मैं मनसाराम वर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल SM STUDY GURU पर। UPSSSC LOWER PCS का मेंस का एग्जाम जो है आज समाप्त हो चुका है। ये 2019 का नोटिफिकेशन था, इसका प्री एग्जाम कंप्लीट हो चुका था और मेंस एग्जाम जो है काफ़ी दिनों के बाद जो है देखने को मिला है। 21 अक्टूबर 2021 को ये एग्जाम हुआ है, यानी कि आज के दिन, और इसमें सामान्य अध्ययन के 75 क्वेश्चन पूछे गए, बहुत ही अच्छे लेवल के क्वेश्चन पूछे गए। अगर भविष्य में आपका कोई भी एग्जाम हो तो आप जो है इस पेपर को जरूर देख लीजिएगा। UPSSSC हो या यू उत्तर प्रदेश का कोई भी एग्जाम अगर आपका होने वाला है तो यहाँ से एक से दो प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। तो सटीक आंसर की के साथ हम बात करेंगे, जिन्होंने पेपर दिया है वो आंसर की मैच भी कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज के पहले प्रश्न से। सबसे पहले तो मैं बता देना चाहता हूं कि आपको जो है रीजनिंग का ऑलरेडी सॉल्यूशन करवाया जा चुका है, तो हम इस पार्ट में जीएस के सेक्शन की बात करेंगे। जीएस में जितने भी 75 क्वेश्चन आए हैं उनको अच्छे से हम डिस्कस करेंगे। अगर किसी भी क्वेश्चन में ऑफिशियल आंसर की से कोई भी बदलाव होता है तो हम एक से दो क्वेश्चन जो भी होंगे हम पिन कमेंट में डाल देंगे। अगर वीडियो आप बाद में देख रहे हैं तो आप उसको जरूर देख लीजिएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखने को मिला है कि आपकी कक्षा में आपके बगल में बैठा आपका एक दोस्त अचानक बीमार पड़ जा, जाता है तो उसे तेज बुखार आ जाता है और सांस लेने में दिक्कत की शिकायत करता है, तो इसका आंसर क्या होगा? तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर के इसका पूरा सोल्यूशन पढ़ सकते हैं। हम आंसर की बात करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा स्कूल के अधिकारियों को सूचित करते हैं ताकि तत्काल उपाय किए जा सकें और आप उसके माता-पिता को भी सूचित करेंगे। ये जो है आंसर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे 27 नंबर, तो स्पष्ट संदेश भेजने के लिए महत्वपूर्ण लिखना, बोलना, पढ़ना और शारीरिक हाव भाव जैसे कौशल कहलाते हैं। तो ये हो जाएंगे मैनेजमेंट स्किल यानी कि प्रबंधन कौशल। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 28 नंबर की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन है कि परीक्षा हॉल में प्रवेश करने से पहले आपके पीछे बैठने वाला आपका मित्र आपको ऐसे बैठने के लिए कहता है कि वह उन उत्तरों की नकल कर सके जो उसे नहीं आते हैं, तो आप इस स्थिति में क्या करेंगे? तो यहाँ पे जो बेस्ट आंसर दिया गया है वो लिखा हुआ है कि अपने दोस्त को विनम्रता से बताएंगे कि आप मदद नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपको पकड़े जाने और दंडित होने का डर है। तो यहाँ पे जो है बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है 29 नंबर, निम्न में से कौन सा लॉजिक बम के लिए सही है? तो यहाँ पे चारों ऑप्शन जो दिए गए हैं इसमें से बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, यानी कि सभी सही हैं। यह घुस-, घुसपैठियों द्वारा मालवेयर में अंतर्विष्ट कोड है, इसे निश्चित फाइल की उपस्थिति अनुपस्थिति द्वारा अथवा विशिष्ट तारीख समय पर ट्रिगर किया जा सकता है। यह निष्क्रिय पड़ा रहता है जब तक पूर्व परिभाषित अवस्था प्राप्त नहीं हो सके। तो यहाँ पे तीनों सही हो जाएंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर बी ये सभी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन है कि किसे आधुनिक कंप्यूटर का जनक माना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा चार्ल्स बैबेज। नेक्स्ट क्वेश्चन आया कि कौन सा ब्लॉक डिवाइस नहीं है, तो ब्लॉक डिवाइस की बात की गई है, नहीं है, तो यहाँ पे रैम हो जाएगा, रैंडम एक्सेस मेमोरी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एसएसडी का फुल फॉर्म पूछा गया था, तो यहाँ पे एसएसडी का फुल फॉर्म हो जाएगा solid state drive, solid state drive option number C यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 33 क्वेश्चन है कि इंटरनेट में प्रोसेस टू प्रोसेस संचार के लिए निम्न में से कौन से प्रोटोकॉल प्रयोग होते हैं? तो यहाँ पे ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल इसका सही आंसर हो जाएगा, option number D, option number D इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन है कि निम्न में से क्या वायरलेस संचार की गुणवत्ता को प्रभावित नहीं करता है? तो यहाँ पे एब्जॉर्बेशन सही होना चाहिए, सी ऑप्शन। अगर कोई बदलाव होता है तो हम आपको जो है पिन कमेंट में डाल देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे निम्न में से कौन सी निम्न पावर लोकल एरिया वायरलेस संचार तकनीकी है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ब्लूटूथ। यहाँ पे लो पावर पूछा गया है लोकल एरिया वायरलेस, तो यहाँ पे ब्लूटूथ इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह उद्योग जो खनिजों का उपयोग कच्चे माल के तौर पर करते हैं कहलाते हैं। तो 36 का सही आंसर आप लोग देख सकते हैं, बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। उनको हम बेसिक इंडस्ट्री के रूप में जो है जानते हैं, मूल बेसिक उद्योग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीआरटी का फुल फॉर्म पूछा गया है, तो यहाँ पे सर्किट रे ट्यूब इसका सही आंसर हो जाएगा। 37 में सी, सॉरी यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा, cathode ray tube, cathode ray tube यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है BIOS यानी कि बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम की भूमिका का वर्णन करता है। तो यहाँ पे आंसर आपका हो जाएगा बी ऑप्शन। यह एक प्रोग्राम है जो रोम से निष्पादित होता है जब कंप्यूटर चालू होता है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है 39 नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे, the lower blocks in low block mountains are, यहाँ पे भ्रसोंत पर्वत निम्नतर खंड होते हैं, तो यहाँ पे ग्रेबन इसका सही आंसर हो जाएगा, द्रोणिका, द्रोणिका इसका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होगा। अच्छा क्वेश्चन पूछा गया था। नेक्स्ट है कि लौह अयस्क की महत्वपूर्ण खदान कुर्देमुख है, कुर्देमुख कहाँ है? तो कर्नाटक इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Next question है कि निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग टेलीफोन, कंप्यूटर आदि का निर्माण करता है? तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक हो जाएगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भूरा कोयला कहलाता है, तो लिग्नाइट को हम भूरा कोयला के नाम से जानते हैं, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में निम्न में से किस एक के कारण शीतकाल के दौरान वर्षा होती है? तो यहाँ पे पश्चिमी विक्षोभ इसका सही आंसर हो जाएगा, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे मालविका अग्निमित्रम पुस्तक पूछा गया है कि किसकी है, तो कालिदास सही आंसर हो जाएगा। शुष्क मृदा जिसमें ठोस तथा छिद्र दोनों शामिल हैं का एक इकाई आयतन द्रव्यभार कहलाता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आंसर, कण घनत्व और स्थूल घनत्व दोनों, इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। जिनका जो है क्वेश्चन मैच यहाँ पे आंसर मैच नहीं हो रहा है तो वो चारों ऑप्शन देख के मैच कर पाएंगे, क्योंकि ये कोई भी सीरीज हो सकती है, तो उसके अनुसार आप जो है मैच कर सकते हैं अपनी सीरीज के अनुसार। हम आंसर आंसर इसीलिए बता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हो जाएगा, निम्न में से किन चट्टानों के स्तरों में खनिज निक्षेपित तथा संचित होता है? तो यहाँ पे अवसादी चट्टान इसका सही आंसर हो जाएगा, सीडिमेंट्री रॉक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि देशांतरण की आबादी की संख्या विस्तार और संयोजन को बदल देता है। तो यहाँ पे दोनों हो जाएगा बोथ, यानी कि प्रस्थान और आगमन दोनों क्षेत्र, both the area departure and arrival. Next यहाँ पे है क्वेश्चन नंबर 48 की ओर बढ़ेंगे। लंदन से एस इंडियन सोशलिस्ट का प्रकाशन हुआ, तो श्याम जी कृष्ण वर्मा इसका सही आंसर हो जाएगा। UPSSSC में कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। जिनका भी भविष्य में एग्जाम है ये पेपर जरूर जो है देख के जाएं। अगर आपका कोई मित्र UPSSSC की तैयारी कर रहा है तो आप उसको ये पेपर जरूर सेंड कर दीजिएगा, यानी कि इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। नेक्स्ट है शेरशाह सूरी का वास्तविक नाम क्या है? तो फरीद इसका सही आंसर हो जाएगा, option number C. Next question है कि 1556 यानी कि पानीपत का द्वितीय युद्ध किनके किनके मध्य हुआ? तो अकबर और हेमू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1908 में मुजफ्फरपुर में न्यायाधीश किंग्सफोर्ड की हत्या करने का प्रयास किसने किया? तो प्रफुल्ल चाकी और खुदीराम बोस इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि मॉन्टफोर्ट सुधारों की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता थी। तो यहाँ पे विशेषता की बात की जा रही है, तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर, यहाँ पे बहुत होना चाहिए वैसे, लेकिन अगर कोई बदलाव होता है तो हम जो है आपको बता देंगे। तो यहाँ पे सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होगा। केंद्र तथा रियासतों के मध्य शक्ति का विभाजन एवं रियासतों में द्विशासन दोनों। नेक्स्ट यहाँ पे है कि गांधी के सत्याग्रह के सिद्धांत के संदर्भ में निम्न में से क्या सत्य नहीं है? तो कई क्वेश्चन में नहीं और हाँ में हम कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं, तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना चाहिए। किसी सजा का प्रतिकार नहीं करना, अहिंसा, परहेज और सत्यता। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, परहेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंपारण सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया? तो महात्मा गांधी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है पूना पैक्ट यानी कि पूना समझौता 1932 में किनके किनके मध्य हुआ? तो यहाँ पे अंबेडकर और गांधी इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पे वर्ष 2020-21 में भारत का कुल स्टील निर्यात कितना था? तो 10.7 मिलियन टन। जिनका भी पीसीएस का एग्जाम है 24 को, वो भी इस क्वेश्चन को नोट कर सकते हैं, ये रिपीटेड क्वेश्चन में आ सकता है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो यहाँ पे 10.7 मिलियन टन इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि आर्थिक सर्वेक्षण किसके द्वारा प्रकाशित होता है? तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारतीय सांख्यिकी संस्थान। आर्थिक सर्वेक्षण की बात हो रही है तो सी एस ओ यहाँ पे हो जाएगा, I S O, I, I S O यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट है कि 10 रुपए के नोट पर किसका हस्ताक्षर होता है? तो यहाँ पे हो जाएगा आरबीआई गवर्नर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से बैंक और उसके उद्देश्य का कौन सा संयोजन सही है? तो यहाँ पे आरआरबी यानी कि रीजनल रूरल बैंक जो होती हैं कृषि अर्थ और प्रबंध का वो करती हैं, तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे पूछा गया है कि सर्व शिक्षा अभियान का उद्देश्य किस आयु समूह के बच्चों में शिक्षा को प्रोत्साहित करना है? तो यहाँ पे 6 से 14 इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि कौन सा संगठन ऑपरेशन ग्रीन को क्रियान्वित करता है? तो ऑपरेशन ग्रीन को यहाँ पे नेफेड इसका सही आंसर हो जाएगा, option number D. Next question है निम्न में से कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था में सर्वाधिक श्रम अवरोधक क्षेत्र है? तो श्रम अवरोधक क्षेत्र यहाँ पे प्राथमिक क्षेत्र हो जाएगा, option number D. Next question है कि मानव पूंजी में निवेश किसके द्वारा किया जा सकता है? तो यहाँ पे सभी तीनों सही हो जाएगा, यानी कि शिक्षा, चिकित्सा और प्रशिक्षण तीनों सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 64 नंबर की एन एफ डब्ल्यू पी का तात्पर्य क्या है, यानी कि फुल फॉर्म क्या है? तो national food for work programme इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य सरकारों का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? तो राज्यपाल हो जाएगा, बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान की दी गई निम्न में से किस अनुसूची में दलबदल विरोधी कानून संबंधी प्रावधान सम्मिलित हैं? तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, 10वीं अनुसूची। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में संघवाद निम्न में से किस देश से लिया गया? तो संघवाद जो है कनाडा से लिया गया, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है धर्म, वंश, जाति, लिंग, जन्मस्थान के आधार पर भेदभाव, तो अनुच्छेद 15 हो जाएगा। कारखानों में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध यहाँ पे अनुच्छेद 24 हो जाएगा। कुल मामलों में गिरफ्तारी तथा निरोध से संरक्षण, तो यहाँ पे 22 हो जाएगा और ये अस्पृश्यता का अंत जो है 17 हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर हम बात करें ऑप्शन की, तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर होगा, 23 14 इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर होगा आपका 69, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब हुआ? तो 9 दिसंबर 1946 इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना का मूल उद्देश्य सुरक्षित करता है व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता को, ऑप्शन नंबर डी होगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक वह मुख्य सिद्धांत है जिस पर संसदीय प्रणाली संचालित है? तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, कार्यपालिका का विधायिका के प्रति उत्तरदायित्व, यानी कि responsibility of executive legislature. Next question है यहाँ पे, भारत जैसे देशों के लिए उपयुक्त संघवाद का श्रेष्ठ रूप क्या है? तो यहाँ पे सहकारी संघवाद हो जाएगा, option number A. Next question है, निम्न में से कौन संसद सदस्यों की अयोग्यता के संबंध में निर्णय लेता है? तो अयोग्यता के संबंध में अगर निर्णय की बात करें तो यहाँ पे भारत का राष्ट्रपति इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दुधवा राष्ट्रीय उद्यान हमारे राज्य के निम्न में से किस जिले में है? तो लखीमपुर खीरी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे 75 नंबर, लंगड़ा यानी कि आम की प्रजाति है लंगड़ा किस्म हमारे राज्य के निम्न में से किस जिले में जो है उद्भूत मानी जाती है? तो वाराणसी इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है कृत्रिम अंग निर्माण यानी कि यहाँ पे कौन सा असंगत है, असंगत सुमेलित करना है। तो यहाँ पे परमाणु विद्युत संयंत्र जो लिखा हुआ है यानी कि ऑटो एटॉमिक इलेक्ट्रिक प्लांट लखनऊ में नहीं है, ये नोएडा में हो जाएगा शायद। तो यहाँ पे सी ऑप्शन इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है कि जनगणना 2011 के अनुसार राज्य में सर्वाधिक और न्यूनतम जनसंख्या वाले जिले कौन से हैं? तो सर्वाधिक इलाहाबाद और न्यूनतम महोबा, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है फयाज खान द्वारा स्थापित रंगीला घराना किस स्थान पर है? तो आगरा इसका सही आंसर हो जाएगा, option number C. Next question है कि एक व्यक्ति की ईमानदारी, सम्मान, न्याय और दूसरों की मदद करना सभी हैं तो नैतिक मूल्य हो जाएंगे, option number A, moral values. Next question है कि महिलाओं को सामाजिक और आर्थिक रूप से सशक्त बनाने में मदद करता है। तो यहाँ पे सशक्त रूप से बात की गई है, तो यहाँ पे महिलाओं के लिए यहाँ पे शिक्षा, शिक्षा भी हो सकता है और यहाँ पे महिलाओं के लिए विशेष योजना है। यहाँ पे दोनों ऑप्शन में से एक ऑप्शन हो सकता है। तो इसका ऑफिशियल आंसर की जब भी आएगा तभी हम जो है बताएंगे। अगर किसी को पता है तो आप कमेंट में कमेंट करके जरूर बताएं साक्ष्य के साथ में। नेक्स्ट है यहाँ पे 81, नेता को हमेशा, नेता को हमेशा उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए नेतृत्व करना चाहिए, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 82 नंबर क्वेश्चन की टेक्सा टोक्साफेन की कीटनाशी जो है के रूप में कार्य करता है, तो यहाँ पे हो जाएगा संपर्क विष यानी कि कॉन्टैक्ट पॉइजन के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट है कि निम्न में से किस संकेंद्रित जैविक खाद में फास्फोरस की मात्रा सर्वाधिक होती है? तो फास्फोरस की मात्रा यहाँ पे सर्वाधिक की बात की गई है, तो 83 में ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होगा, मत्स्य खाद।
ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा फिश मैन्योर इसका सही आंसर। गरीब का मित्र कहा जाता है तो आलू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा एक वृद्धि अवरोधी नहीं है? तो यहाँ पे मैलेइक हाइड्राजाइड जो इसका ऑप्शन नंबर ए लिखा है ये राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सी फसल प्राय पर परागित होती है, यानी कि यहाँ पे क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप के बारे में पूछा गया है तो सोरघम इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि बोर्दो मिश्रण द्वारा खोजा गया, तो यहाँ पे professor Miller Date, Miller Date इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि आलू पर्ण बेलन विषाणु द्वारा प्रोषित होता है तो एफिड, एफिड्स इसका बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि निम्न मशरूम प्रकारों में से कौन सा एक भारत के कुल उत्पादन में प्रमुख योगदान देता है? तो यहाँ पे व्हाइट बटन मशरूम हो जाएगा option number D. Next question है किस भारतीय राज्य में एशिया का सबसे लंबा द्रुत गति परीक्षण मार्ग नेट्रेक्स अनावृत किया गया है? तो मध्य प्रदेश इसका सही हो जाएगा नेट्रेक्स का। नेक्स्ट है अंतः प्रजनन अवनति ज्यादातर इसमें अवलोकित होती है, तो यहाँ पे हो जाएगा सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप्स, यानी कि ऑप्शन नंबर ए स्वपरागित फसल में होता है। नेक्स्ट है निम्न में से किस देश में पेपाल ने संयुक्त राज्य अमेरिका के बाहर क्रिप्टो सेवाओं यानी क्रिप्टो करेंसी सेवाओं का प्रथम अंतर्राष्ट्रीय विस्तरण शुरू किया है? तो यहाँ पे यूके इसका सही आंसर हो जाएगा, यूनाइटेड किंगडम। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया कि कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन है डीएनए बेस्ड वैक्सीन के बारे में पूछा गया, तो जाइकोव डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि बिजनेस ब्लास्टर्स प्रोग्राम किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने लॉन्च किया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि दिल्ली इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि किस राज्य में राष्ट्रीय राजमार्ग पर आईएएफ एयरक्राफ्ट के लिए भारत की सर्वप्रथम आपातकालीन लैंडिंग सुविधा निर्मित की गई? तो यहाँ पे राजस्थान इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया कि सुजलम, सुजलम योजना जो आई है एक सौ वर्ष सौ दिवसीय अभियान किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया? तो जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है कि विश्व रोगी, यहाँ पे विश्व रोगी सुरक्षा दिवस पूछा गया है, तो यहाँ पे 17 सितंबर इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे तेरहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की वर्चुअली अध्यक्षता किसने की? तो नरेंद्र मोदी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि प्रतिष्ठित 10 ईयर दुबई गोल्डन वीजा प्राप्त करने वाला गोल्फर यहाँ पे पूछा गया है प्रथम प्रोफेशनल गोल्फर कौन है? तो यहाँ पे जीव Milkha Singh option number C इसका राइट आंसर हो जाएगा। काफी अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पैरा ओलंपिक्स में 2 पदक जीतने वाली प्रथम भारतीय महिलाओं में कौन है? तो यहाँ पे अवनी लखेरा, इसका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार हमने 75 के 75 क्वेश्चन जो है कंप्लीट कर लिए हैं। जिसका एग्जाम था उन्होंने आंसर को मैच कर लिया है। कितने आपके सही हुए हैं आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। और जिनका भी यूपी में कोई भी एग्जाम है तो वो जो है इसको एक बार अच्छे से फिर से देख लें, क्वेश्चन को नोट कर लें कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसी तरह के क्वेश्चन आपके जो है लेखपाल में जो है पूछे जाएंगे और अन्य जो भी एग्जाम आएंगे उनमें पूछे जाएंगे। बाकी आपको अगर कोई सजेशन है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। अगर किसी भी क्वेश्चन में ऑफिशियल आंसर की से बदलाव होता है तो हम पिन कमेंट में जो है उसको डाल देंगे, आप पिन कमेंट देखना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।